बहुत सारी लोग कुट्टे को खाना खिलाना चाहते हैं बीना ये जाने कि उसको खिलाने से कोई फाइदा हो सकता है या आपके जीवन में कोई नुकसान ही नुकसान होगा मैं आपको धर्म और साइंस के मुताबिक दोनों चीजे बतलाऊंगा आप लोगोंने कई बार सुना होगा कि गाय को रोटी खिलाने से हमेशा पुन्य मिलता है क्योंकि गाय में 33 कोटी देवी देवताओं का बास होता है और साथी साथ रोटी खिलाने से या उनके सरीर पे हाथ फैलाने से बहुत सारा फाइदा होता है और बहुत बार ये देखा गया है कि कुट्टे को बहुत ही घिरनित जीव के तरह देखा गया है अगर गलती से कोई कुट्टा घर में चला जाए तो पूरे घर को लोग धोते हैं और घर को सुध्ध करवाते हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि भगवान सिप जी का जो रोद्र रूप है जिसको हम लोग भहरव भगवान के नाम से जानते हैं उनका जो प्रम पुझ स्यवारी है वो डौगी है, वो कुट्टा है और आज के समय में आपको पता ही है कि कुट्टे को لوग कितना ज़्यादा प्यार करते हैं और जैसा कि आपको पता है भगवान भेरव जी का पूझा करने से बहुत सारे मनोकामनाओं का पूर्ति होता है साथे साथ डर का भी नास होता है और आपके घर में सत्रों का हामला नहीं होगा धन का भी अगर कमी है तो उसमें भी बहुत जादा मदद होता है दोस्तो ये तो हुआ धार्मिक तरीके से क्या फायदा होता है लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग कुत्ते को रोटी या खाना खिलाते हो तो इससे आपको क्या फायदा मिलने वाला है दोस्तो आपको पता ही है कि कुत्ता जो आपके घर के आसपास आपके सोसाइटी में रहता है वो कितने ज़्यादा दुख में रहता है अभी हम लोगों के घर में इतना ज़्यादा गर्मी है घर में रहने के बापजुद हमें इतना कश्ट होता है, तो धूप में रहने के बज़े से उसे कितना कश्ट होता होगा, वो भी एक समस्दार जीव है और हमेशा अपना पूरा जंद्गी कश्ट में बिताता है, अगर उसको आप लोग खाना, पीना, रोटी और रहने के से होगा साथे साथ जब भी आप किसी भी जानवर को पूझते हो या उसको खाना पिना खिलाते हो या सेवा करते हो तो आपके अंदर एक पोजिटिव इनरजी का वहां होता है जिससे आप लोग डिप्रेशन में नहीं जाते हो किसी के परती बुरा नहीं सोचते हो या अपने अंदर के कमियों को भी आप लोग मारने लग जाते हो और इससे जंदगी में हमेशा जो उनती है वो होते रहता है हमारा ये वीडियो बनाने का मकसद केवल एक ही है ति जो भी लोग कुटे को मारते हैं या उनको एक घिर्नित तरीके से देखते हैं तो ऐसा ना करें पिछले जवाने में लोगों को पता नहीं था कि रैबीज कुटों में होता है काटने से बिख लगता है ऐसा उनको पूरी तरीके से जानकारी नहीं था लेकिन मैं आपको बता दू कि सभी कुटों में रैबीज नहीं होता है केवल और केवल पागल कुटों में ही रैबीज हो फिरी का वैक्सिन मिल जाता है दोस्तों ये वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा सेयर करिए ताकि जो लोग धार्मिक तरीके से या साइंस के तरीके से भी कुत्यों को मदद करना चाहें वो मदद कर सकें हमारे चैनल पर पसुपक्षिस के संबंधित बहुत सारे चैनल चैनल